आज का हमारा topic an ode to death है। ये पोइम Daud Kamal ने लिखा है। इस पोइम के अंदर हम इसका इंट्रोडक्शन, ऑथर का इंट्रोडक्शन, पोइम का स्ट्रक्चर कैसा है, उसकी समरी और लाइन टू लाइन एक्सप्लेनेशन को डिस्कस करेंगे। तो बगैर टाइम वेस्ट करते हुए हम शुरू करते हैं आज का हमारा ये टॉपिक। Daud Kamal ने an ode to death के अंदर जो नक्शा खींचा है उसमें उसने मरने की बात की है, ज़िंदगी के अनप्रेडिक्टेबिलिटी के बारे में बात की है। वो इस पोएम के अंदर मौत का एक ऐसा कॉन्सेप्ट इस्तेमाल करता है जो कि रीडर को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है, क्योंकि वो कहता है मेरे लिए मौत एक ऐसी चीज़ है जिसके ज़रिए से मैं अपनी ज़िंदगी से छुटकारा पा सकता हूँ, जिसके ज़रिए से मैं अपने मेमोरीज़ से छुटकारा पा सकता हूँ, वो मेमोरीज़ जो मुझे हर्ट करते हैं, वो चीज़ें जिनको मैं एक्सप्लोर करना चाहता हूँ, वो चीज़ें जो कि हिडन हैं, मैं देखना चाहता हूँ आखिर मरने के बाद क्या होता है। तो वो इंसान के फ़ना होने की बात करता है। तो वो कहता है कि ये दुनिया भी फ़ानी है, इंसान भी फ़ानी है और इस कायनात के अंदर जो भी चीज़ें हैं, चाहे वो खूबसूरत हों बदसूरत हों, वो सब के सब फ़ना हो जाने वाली हैं। तो इस फ़ानी दुनिया के अंदर अगर आपकी ज़िंदगी में कुछ ऐसा अनसर्टेन होता है जिसकी आपको तवक्को नहीं होती तो आपने रुकना नहीं है, या फिर कोई ऐसा इंसान जिससे आपको ये तवक्को नहीं होती कि वो आपको धोखा देगा, वो ज़िंदगी में आपका साथ छोड़ दे, तो आपने तब भी नहीं घबराना, क्योंकि ये वक्त किसी का मोहताज नहीं है। वक्त आपके रोने पर नहीं रुकेगा, ये वक्त आपके खुश होने पर भी नहीं रुकेगा। वक्त को कोई फ़र्क नहीं पड़ता आप रुक गए हैं, आपकी ज़िंदगी रुक गए हैं, तो आपने उन मेमोरीज़ को भूल कर, उन मेमोरीज़ को पीछे छोड़कर अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ जाना है। वो हमें बताता है कि जब इंसान अपने अरूज पर होता है तो उसके इमोशंस कैसे होते हैं, जब उसका ज़वाल आता है, उसकी मौत की बारी आती है, तब उसका रवैया कैसा होता है। वो कहता है इंसान का मरना और उसके ज़िंदगी का वजूद में आना इंसान के ज़िंदगी पर अपना असर कैसे दिखाती हैं। वो इस पोइम के अंदर मौत का एक ऐसा नक्शा खींचता है, ज़िंदगी की अनसर्टेनिटी को ऐसे बयान करता है कि रीडर दाद दिए बगैर नहीं रह सकता। वो कहता है मुझे मौत की बाद की दुनिया देखनी है, लेकिन अगले ही लम्हे वो एक पैराडॉक्स स्टेटमेंट का इस्तेमाल करता है कि मुझे तो अपनी ही इस ज़िंदगी के उन पोशीदा चीज़ों के बारे में नहीं पता जो मुझसे छुपी पड़ी हैं। मैं देखना चाहता हूँ गैलेक्सीज़ की दुनिया कैसी होती है, मैं देखना चाहता हूँ स्टार्स जो कि चमकते हैं उनकी डार्कनेस कैसी होती है। अब हम बात करते हैं Daud Kamal की, जो कि एक पाकिस्तानी पोइट और ट्रांसलेटर है। इस इंसान को कुदरत ने बेपनाह सलाहियतों से नवाजा है जिसको वो अपने राइटिंग्स के अंदर दिखाने की कोशिश करता है। वो अपने राइटिंग के अंदर इंसान के एग्जिस्टेंस पे सवाल उठाता है। वो अपनी राइटिंग्स के अंदर फ़िलोसॉफिकल थीम्स का इस्तेमाल करता है। इंसान के उम्र के बढ़ने के साथ उसके इमोशंस और एक्सपीरियंसेस कैसे बदलते हैं वो इसके बारे में बात करता है। उसने अपनी सारी राइटिंग्स को उर्दू में लिखा था, लेकिन उन सबको ट्रांसलेट किया गया। कन्वेंशनल पोइटिक फॉर्म का इस्तेमाल करते हुए इस पोएम के कंसिस्टेंट राइम स्कीम पर बात की गई है। इससे मुराद राइटर के सोचों का वो सैलाब है जिसको वो फ्लो फ्लो के अंदर अपनी राइटिंग्स में बयान कर देता है। इस पोएम की लाइंस डेथ से शुरू होती हैं और जब पोएम ख़त्म होती है तब भी डेथ का ही जिक्र होता है।
इस पोइम के हर लाइन में डेथ का पर्सपेक्टिव बयान किया गया है। हमारे कॉन्सेप्ट्स को मज़ीद क्लियर करने के लिए हम इसकी लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन पढ़ेंगे। सबसे पहले हमारे पास लाइन नंबर वन से लेकर पाँच तक का टेक्स्ट आता है। पोइम की शुरुआत एक ऐसे कोटेशन से होती है जो इंसान की ज़िंदगी और मौत के बारे में हमें बताता है। स्पीकर कहता है कि मौत और इंसान की ज़िंदगी ये दोनों ऐसे हैं जैसे कि आपने आंख झपकाई, उस आंख झपकने के अमल में आपकी ज़िंदगी वजूद में आई और जैसे ही आपकी आंख बंद हुई आपकी ज़िंदगी ख़त्म हो गई। इस पोइम के अंदर ये कहने की कोशिश करता है कि इंसान की ज़िंदगी और उसके मौत के दरमियान में कितना छोटा सा डिस्टेंस है। वो इसके अंदर ई ई कमिंग की कोटेशन को इस्तेमाल करते हुए कहता है death is more than certain. वो कहता है कि डेथ एक ऐसी चीज़ है जिससे कोई भी इंसान फ़रार हासिल नहीं कर सकता। वो बयान करता है कि वक्त कभी भी किसी इंसान के लिए ना रुका है ना रुकेगा। वक्त को आपके दुख से आपके खुशी से कोई मतलब नहीं है। अगर आपके किसी प्यारे के मौत से आपकी ज़िंदगी रुक गई है, इसका मतलब ये नहीं है कि घड़ी की वो टिक टिक करती हुई सुइयाँ और कायनात का निज़ाम भी आपके लिए रुक जाएगा। फिर वो केमिकल कंपोजिशन के उस अमल के बारे में बात करता है जिसमें एक कार्बन डायमंड बनाता है। वो कहता है हर कार्बन मॉलिक्यूल डायमंड नहीं बना सकता। इस तरह से हमारे लिए हर कार्बन मॉलिक्यूल अहम है। इसको इंसानी ज़िंदगी से कंपेयर करते हुए स्पीकर ये कहना चाहता है कि इंसान की ज़िंदगी में जो छोटी छोटी अचीवमेंट्स होती हैं, जो छोटे छोटे लम्हात होते हैं, वो उसे बड़ी कामयाबी की तरफ लेकर जाते हैं। फिर चाहे वो दुनिया का फ़ातेह ही क्यों ना बन जाए, लेकिन जब मौत का वक्त आता है वो मौत से फ़रार नहीं हो सकता। मौत उसकी हर अचीवमेंट को, हर चीज़ को खा जाती है। लाइन नंबर सिक्स से लेकर ट्वेल्व तक में स्पीकर ये कहना चाहता है इंसान की वो ख्वाहिशात जो उसके मरने से पहले पूरी नहीं होती, उनका पेन कितना ज़्यादा होता है। वो कहता है कि उस सब को अचीव करने के लिए एक इंसान कितनी ज़्यादा मेहनत करता है, लेकिन जब उस अचीवमेंट को, उस ऑनर को रिसीव करने का वक्त आता है, तब ज़िंदगी अपना असल रूप हमें दिखाता है और मौत की तरफ हमें धकेल देता है। हमारी ज़िंदगी इतनी ज़्यादा अनसर्टेन है कि हमें नहीं मालूम अगले ही लम्हे हमारे साथ क्या होगा, किसका वक्त ख़त्म होने वाला है। यहाँ पे स्पीकर पोमीग्रेनेट का मेटाफर इस्तेमाल करते हुए कहता है कि जिस तरह से पोमीग्रेनेट अपने हर दाने को अपने अंदर छुपा लेता है, इसी तरह से जो वक्त है वो इंसान के उन सारी विशेज़, उन सारे ड्रीम्स को अपने अंदर छुपा लेता है जो वो पूरी करना चाहता है। फिर उसकी वो जो ड्रीम्स हैं, वो विशेज़ हैं, वो उसकी मेमोरी का पार्ट बन जाती हैं। वो कहता है कि हर वो चीज़ जो छोटी है या बड़ी है इंसान की ज़िंदगी में बहुत अहमियत रखती है। छोटी चीज़ों को ज़ाहिर करने के लिए उसने मैच स्टिक का इस्तेमाल किया है और बड़ी चीज़ों को दिखाने के लिए उसने पाइन ट्री का इस्तेमाल किया है। वो कहता है ये हरगिज़ अहमियत नहीं रखता कि एक इंसान ने अपनी ज़िंदगी के अंदर क्या कुछ हासिल किया है, क्या कुछ हासिल नहीं किया, क्योंकि आखिर में तो उसने मर जाना है। इसके बाद स्पीकर यकदम से पोइम के अंदर चेंज लाता है।
उसका फोकस एक ऐसे इंसान की तरफ होता है जो उसका प्यारा है, वो मर रहा है और वो उसको अपने सामने मरता हुआ देख रहा है। वो अपने उस प्यारे का हाथ अपने हाथों में लेता है, उसे महसूस होता है कि अगले की साँसें, अगले का नब्ज़ डूब रहा है, जिसके साथ उसे अपना दिल भी डूबता हुआ महसूस होता है। लाइन नंबर तेरह से लेकर सतारह में राइटर ये कहता है, वो साइंस का इस्तेमाल करते हुए ये कहना चाहता है कि जब इंसान मर जाता है, वो कहता है इंसान का जिस्म उसके मरने के बाद ख़त्म हो जाता है, लेकिन उसके बाल और उसकी हड्डियाँ हमेशा ज़िंदा रहती हैं। वो अपने रीडर, अपने ऑडियंस के जहन में एक सवाल छोड़ कर जाता है कि वो दरअसल ये कहने की कोशिश करता है क्या इस दुनिया को छोड़ने के बाद और मौत के बाद भी ज़िंदगी का कोई वजूद है। वो कहता है कि मैं जानता हूँ इस सवाल का जवाब किसी के पास नहीं है। वो कहता है इस सवाल का जवाब भी किसी के पास नहीं है कि कल वो ज़िंदा रहेंगे। वो कहता है कि किसी को ये भी नहीं मालूम कि जो हमारी सोल है उसकी जगह कौन ले लेगा। तो यहाँ पे दो स्ट्रीम्स की बात करता है, उनको वो मिक्स करता है, जिसमें सबसे पहले ज़िंदगी है और फिर मौत है। वो मौत की सर्टेनिटी के बारे में बात करता है। वो रिलेशनशिप बताता है द आई एंड टीयर के बारे में। वो आँख को ज़िंदगी से तशबीह देता है जबकि आँसू को मौत से तशबीह देता है। कहता है किसी को नहीं मालूम कि कब हमारी आँखें छलकना शुरू हो जाएं, इसी तरह से किसी को नहीं मालूम कि कब ज़िंदगी को मौत खींच कर ले जाए। लाइन नंबर 18 से 23 में पोइट ये कहता है, वो कहता है ज़िंदगी जो मौत के बाद है वो ऐसे है जैसे कि इंसान खामोश है और सो रहा है। ऐसा है जैसे कि आपका एक प्यारा फौत हो जाए, फिर आप उसके मरने पर ख़ुद को तन्हा कर लें और ख़ामोश हो जाएं। वो कहता है कि उस दुख को, उन इमोशंस को अपने पास रखने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि जब एक इंसान मर जाता है तो वो एक ऐसे डार्कनेस में चला जाता है, एक ऐसे पीस में चला जाता है जहाँ से उसकी वापसी मुमकिन नहीं होती। यहाँ पर वो अपनी पर्सनल फीलिंग्स का इस्तेमाल करते हुए कहता है कि वो कुछ ऐसे बुरे कामों में मुलव्वस हो गया था, कुछ ऐसे कामों में मुलव्वस हो गया था जो कि उसके लिए एक हार्श मेमोरी बनकर रह गए हैं, लेकिन अब वो उन मेमोरीज को पीछे छोड़कर आगे बढ़ना चाहता है, क्योंकि वो जानता है इंसान अच्छे काम करे या बुरे काम करे, उसकी ज़िंदगी का ये जो सफ़र है उसने आखिर पे आकर मौत पर ही ख़त्म होना है। लाइन नंबर 24 से लेकर 29 में वो ये कहने की कोशिश करता है, पोइट रो रहा है, वो कहता है मैं महसूस कर सकता हूँ कि मौत मेरे करीब आ चुकी है। वो एक मोन्स्ट्रस की तरह है जिसके हाथ बंधे हुए हैं। वो कहता है इंसान मौत के सामने बेबस हो जाता है। वो यहाँ पे एक ऐसे इंसान की बात करता है जो बिस्तर मर्ग पर बेबस पड़ा हुआ है और मौत का इंतज़ार कर रहा है।
वो इंसान ये भी नहीं जानता कि उसको जो चीज़ धोखा दे रही है वो उसकी मौत है या फिर उसकी ज़िंदगी है। पोइट यहाँ पर ये कहना चाहता है कि इंसान इस बात को मालूम करे कि उसको ज़िंदगी धोखा देती है या उसको मौत धोखा देता है। यहाँ ये कहने की कोशिश करता है, अपने रीडर्स, अपने ऑडियंस को ये कन्वे करता है कि जो मौत है वो एक अटल हकीकत है, कोई इंसान उससे फ़रार हासिल नहीं कर सकता। जब मौत का वक्त होगा वो ज़रूर आएगा और अपने साथ सब कुछ लेकर जाएगा। आप दुनिया के फ़ातेह ही क्यों ना हो जाएं, आपने इस दुनिया से खाली हाथ ही जाना है।